Thank you, Honorable Chief Minister. I have a question in Gujarat so that all section of people, especially the poor, benefited from the development that happened under your rules. Uh, if you can please give us some uh, answer on that.
बहुत बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछा है। आजकल एक शब्द इंक्लूसिव ग्रोथ, ये बहुत बड़ी मात्रा में हम सुन रहे हैं। आपको ध्यान होगा कि Gujarat ने अपने विकास मॉडल में एक मंत्र का उपयोग किया है। शब्द है सौनो साथ सौनो विकास, सबका साथ सबका विकास। हम किसी एक वर्ग का, एक जाति का, एक भूभाग का अगर विकास करेंगे तो विकास नहीं है। मैंने जो साइकिल की ट्यूब का आपको उदाहरण दिया था ना, विकास सर्वदूर होना चाहिए। मैं उदाहरण देता हूं, जैसे हमने 108 की सेवा शुरू की है। अब ये 108 की सेवा, उसके कारण गरीब से गरीब लाखों लोगों की जिंदगी बच गई है। अब पहले गरीब के लिए बेचारा बीमार हो जाए, अस्पताल जाना है तो व्हीकल नहीं मिलता, व्हीकल मिलता है तो किराया नहीं होता है, एम्बुलेंस नहीं आती, वो बेचारा यूं ही मर जाता था। आज 108 की सेवा शब्द दूर हो गई, मतलब कि वो उसका लाभार्थी हुआ कि नहीं। अब विकास के बाद मैंने जैसे आपको पतंग की बात बताई, पतंग गरीब से गरीब आदमी बना रहा है, तो हुआ तो कहने को तो दुनिया को लगता है पतंग उत्सव कर रहे हैं, लेकिन लोगों को पता नहीं है कि लाखों लोगों को रोजी रोटी मिलते हैं, उनके घर के अंदर पैसा आ रहा है। भाइयों बहनों, हमने साबरमती रिवर फ्रंट बनाया। साबरमती रिवर फ्रंट आप जब आते होंगे तो आप इसलिए गर्व करते हो कि वाह, Modi जी ने क्या साबरमती रिवर फ्रंट बनाया, कैसी बढ़िया उसका कंस्ट्रक्शन कर दिया है। देखिए, पहले सूखी नदी थी, पानी दिख रहा है। ये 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 तो एक पहलू हुआ, लेकिन उसका दूसरा पहलू है, साबरमती में नर्मदा का पानी मिलाने के कारण वाटर टेबल ऊपर आए और जो फ्लोराइड वाला पानी पीना पड़ता था अहमदाबाद के गरीबों को, वो उनको शुद्ध पानी पीने को मिला। और उसका सीधा सीधा परिणाम ये हुआ कि किसी ज़माने में Gujarat में अगर एक हफ्ते भर भी बारिश होती थी तो एपिडेमिक हो जाता था, अस्पताल भरे होते थे, अखबारों में फोटो छपते थे, लॉबी में जगह नहीं है, लोग बीमार हैं, डॉक्टर नहीं है, लोग रो, ऐसी मुसीबतें होती थी। कभी मलेरिया हो गया, कभी वो हो गया, वायरल हो गया, चलता। शुद्ध पानी के कारण गरीब से गरीब व्यक्ति का इम्यूनिटी इतनी बड़ी है कि आज इस प्रकार के एपिडेमिक की स्थिति हमारे यहाँ पैदा नहीं होती है। कहने को तो रिवर फ्रंट दिखता है, लेकिन एक्चुअली फायदा गरीब को हुआ है, उसको पीने का शुद्ध पानी मिला है। तो इन छोटी छोटी चीज़ों को अगर हम देखें, हमने एग्रीकल्चर सेक्टर में लाभ किया। आपको शायद हैरानी होगी, हमारा ट्राइबल आदिवासी, उसके पास बेचारे के पास ज़्यादा ज़मीन नहीं है, मुश्किल से एक बीघा, दो बीघा ज़मीन। अब ये गरीब आदिवासी एक बीघा, दो बीघा ज़मीन में क्या कमाएगा? मुश्किल से हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपया साल भर की कमाता था। बाकी वो साल में चार छः महीने मजदूरी के लिए चला जाता था। उसके कारण बच्चों की शिक्षा भी खराब होती थी। एक प्रकार की पूरी व्यवस्था चरमरा जाती थी। हमने एक वाड़ी प्रोजेक्ट किया। उस वाड़ी प्रोजेक्ट का परिणाम ये आया कि हमने बीघ, एक बीघा ज़मीन हो, दो बीघा ज़मीन हो, उसको भी कैसे आधुनिक खेती को लिया जाता है। आज भाइयों बहनों, मैं गर्व से कहता हूँ, इस वाड़ी प्रोजेक्ट के कारण विशेष करके हमारे दक्षिण Gujarat के आदिवासी, जिसकी पहले बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार रुपये इनकम थी, आज वो काजू की खेती कर रहे हैं भाइयों, और उनकी इनकम एक लाख रुपया, सवा लाख, डेढ़ लाख रुपया तक गई है। उतनी ही ज़मीन थी। अब ये विकास तो हुआ, लेकिन विकास का सीधा लाभ किसको मिला? तो मेरे उस आदिवासी भाई को मिला है। उसके जीवन में बदलाव आया है। हमारे यहाँ 1600 किलोमीटर का समुद्र तट है। हमारा वहाँ पर रहने वाला मछुआरा, मित्रों, जिस दिन उसने बेचारे ने पहली बार बिजली ली थी ना, कभी भी उसकी बिजली के तार नहीं बदले थे। क्यों? करना है तो खुद के, कहाँ से वो करेगा? और समुद्र की वो जो हवा रहती है, सॉल्टी एयर होती है, उसके कारण ये बिजली के तार लंबे समय टिक नहीं पाते। तो कहने को तो बिजली होती थी, लेकिन अंधेरा ही अंधेरा होता था। मित्रों, हमने विकास का एक मॉडल खड़ा किया, सागर खेडू योजना। सारे चालीस चालीस, पच्चीस पच्चीस साल पुराने बिजली के तार थे, उसका बदलने का बड़ा अभियान चलाया। आज उसको वो बिजली मिलने लगी, उसके जीवन में बदलाव आया, बच्चे पढ़ने लग गए, कंप्यूटर चलने लग गया, उसको काम हुआ। यानी ऐसा नहीं है कि जो विकास और इन चीज़ों का मतलब होता है कि किसी घरानों का भला होता है, ऐसा नहीं होता है भाइयों। गरीब से गरीब आदमी को मैं बताता हूँ, टूरिज्म कैसा फ़ायदा होता है। हमारा सापुतारा को बढ़ावा देने के लिए किस सरकार ने काम नहीं, सब सरकारों ने किया है। ये तो नहीं है ना कि सापुतारा टूरिज्म सेंटर बने सिर्फ Modi ने आके किया, नहीं, सब मुख्यमंत्रियों ने कोशिश की, सब सरकारों ने कोशिश की। लेकिन जब हमने उसको एक विशेष रूप से कैंपर कैंपेन किया और जब अमिताभ बच्चन घर जाकर के कह रहे हैं कि Gujarat की आंखों का तारा है सापुतारा, तो लोगों को लगता है यार ये Gujarat की आंखों का तारा हमने तो देखा नहीं। तो आज हमारे यहाँ जब समर कैंप लगता है तो सापुतारा में बहुत बड़ी भीड़ होने लगी है, लाखों की तादाद में टूरिस्ट आने लगे। इसका एक सीधा मैं अभी उदाहरण देता हूँ। मैं अभी गया था डांग आहवा में, जहाँ लोग जाते नहीं थे, और हिंदुस्तान का सबसे छोटे डिस्ट्रिक्ट में डांग जिला है, पूरा का पूरा जंगल वाला जिला है, ट्राइबल बस्ती रहती है। मित्रों, पहले ये जो वो मकाई का कौन, कौन का जो डोड़ा कहते हैं हम, આપણું મકાઈનું ડોડું, ये, ये, ये जो बेचते थे तो बेचारों को आदिवासियों से कोई एक रुपये में दस मांगता था और वो बेचारा जीने के लिए दे देता था। कभी-कभी वो दो रुपये में बिकने लगा, चार रुपये में बिकने लगा। लेकिन हमारा सापुतारा का टूरिज्म बढ़ने के बाद वो जो रास्ते के कोने पर मकाई का कौन का डोड़ा बेचने वाला आदिवासी किसान है, पिछली बार मुझे बताया गया कि उसका एक एक डोडा चालीस चालीस रुपए में बिकता था, पैंतीस से चालीस के रूप में बीच बीच में बिकता था। देने वाला भी खुशी से देता था और उसके घर में पैसे आते थे। कहने का मतलब यह है मित्रों कि हम जब विकास करते हैं तब वो समाज के सभी वर्गों तक पहुंचना चाहिए, गरीब गरीब से गरीब पहुंचना चाहिए और पहुंच रहा है। आज आज हेल्थ सेक्टर की सेवाएं, हमने चिरंजीवी योजना की। मेरी आदिवासी गरीब माताएं डॉक्टर के अभाव में या तो बच्चा पेट में मर जाता था, या तो जन्म के साथ मर जाता था, या प्रसूति में माँ और बच्चे दोनों मर जाते थे। और मित्रों, आप कल्पना करें, 22, 25, 27 साल की बेटी जो पहली प्रसूता में मर जाए तो परिवार कितना तबाह हो जाता होगा। एक चिरंजीव स्कीम लाए। चिरंजीव स्कीम का परिणाम ये हुआ कि आज मेरे यहाँ हजारों माताओं की जिंदगी बच गई। कभी Gujarat में 30 परसेंट चालीस परसेंट इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी होती थी, आज वो कुछ जिलों में 80 परसेंट, कुछ जिलों में 95 परसेंट, कुछ जिलों में 98 परसेंट तक पहुंचा है। डॉक्टर की मदद से प्रेगनेंसी में उसका प्रसूता का होना, उसके कारण से आज बच्चे की भी जिंदगी बच रही है, माँ की भी जिंदगी बच रही है। कहने का तात्पर्य है कि विकास का लाभ अगर हमारे मन में महात्मा गांधी ने जो कहा था, आखिरी छोर पर बैठे हुए इंसान को मिलना चाहिए। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने अंत्योदय की बात कही थी, उस मंत्र को लेकर के हम काम कर रहे हैं और आज बहुत तेज गति से इसके सुफल गांव गरीब के घर तक पहुंच रहे हैं।